लेके हाजिर हैं और इस प्रेजेंटेशन के अंदर हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक को समझेंगे, system thinking theory in international relations. मैं हूं मोहम्मद नौफल सफ़ान, belongs to Sir Nofil's Academy, और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। What are the examples of system thinking? तो System thinking की अगर आप जनरली एग्जाम्पल्स लें तो आपके सामने ecosystem, cars, human bodies, organisations, ये सारी की सारी सिस्टम्स हैं। हम इसी चीज़ को international relations के अंदर पढ़ते हैं तो ये नेशन स्टेट्स के दरमियान जो रिलेशंस हैं उनको जो है एक्सप्लेन करता है। अब देखिए, system theory actually based upon the system of biological model, कि ये किस जगह से लिया गया बुनियादी तौर पर System Theory। तो ये बेसिकली एक बायोलॉजिकल मॉडल है, उसको जो है वो लेके इन्होंने जो है वो उसको इनकॉर्पोरेट कर दिया है सोशोलॉजी के अंदर, एंथ्रोपोलॉजी के अंदर, पॉलिटिकल साइंस और international relations के अंदर। सेम वही आइडियोलॉजी ली है ताकि अंडरस्टैंड कर सकें कि एक सिस्टम किस तरीके से रन करता है। बेसिकली Ludwig von Bertalanffy हैं, बायोलॉजिस्ट थे और इन्होंने जो है बेसिकली 1940s के अंदर वर्क किया और इनके साथ साथ जो है वो एक और सोशोलॉजिस्ट हैं जिनका नाम टैलकट पैरसन है। इन दोनों के मुश्तरका वर्क को जो है वो मिला के जो है वो रिलेट कर दिया जाता है System thinking के साथ, ख़ास तौर पे international relations के अंदर। फीचर्स क्या हैं इसके वो देख लेते हैं। देखिए, number one, system must have clearly identifiable element. देखिए, एक सिस्टम, पहले आप समझ लीजिए कि सिस्टम होता क्या है। तो बायोलॉजी के अंदर देखिए, बायोलॉजी के अंदर बेसिक यूनिट क्या होता है, सबको पता है, सेल होता है। सेल मिलके टिश्यूज़ बनाते हैं, टिश्यूज़ मिलके ऑर्गन्स बनाते हैं और ऑर्गन्स मिलके सिस्टम बनाते हैं। याद रखिए कि अगर कुछ सेल मिलके एक मुश्तरका कॉमन वर्क करेंगे, कॉमन फंक्शन करेंगे तो वो एक टिश्यू कहलाएगा। कुछ टिश्यूज़ मिलके एक कॉमन फंक्शन करेंगे तो वो एक ऑर्गन कहलाएगा, और कुछ ऑर्गन्स मिलके एक ख़ास फंक्शन करेंगे तो वो एक सिस्टम कहलाएगा। यानी कि अगर कुछ ऑर्गन मिलके अलग-अलग फंक्शंस कर रहे हैं तो फिर ये सिस्टम नहीं है। हाँ, अगर कुछ ऑर्गन्स मिलके एक फंक्शन कर रहे हैं, एक फंक्शन को क्रिएट कर रहे हैं तो ये सिस्टम कहलाएगा। तो सेम पैशन में अगर कोई, कोई ऑर्गन्स, कुछ ऑर्गन्स मिलके कोई फंक्शन international relations के अंदर कर रहे हैं तो वो उसकी सिस्टम हो जाती है। सिस्टम के अंदर elements must have a relation to each other, और वो एलिमेंट्स, वो ऑर्गन्स, वो यूनिट्स एक दूसरे से इंटरलिंक करने चाहिए। इसी तरीके से हर सिस्टम के अंदर must have a defined boundary और लिमिटेशंस, और कोई भी सिस्टम जो है उसकी एक हद होती है, उसकी एक लिमिटेशन होती है।
International relations के अंदर आप इंटरेक्शन देखते हैं बिटवीन स्टेट एक्टर्स और non state actors. State actors क्या हैं? स्टेट एक्टर्स जाहिर सी बात है, फॉर एग्जांपल खुद Pakistan, India, Bangladesh, United States of America. और नॉन स्टेट एक्टर्स के अंदर M N Cs, T N Cs आ जाती हैं। नॉन स्टेट एक्टर कोई इंडिविजुअल भी हो सकता है, ठीक है जी। अब यहाँ पे ये और मज़ीद एक्सप्लेन करता है कि it also explain that what are the major and sub major elements. अब ये जो मेजर एलिमेंट कोई भी मुल्क, Pakistan, इंडिया, ये नेशन स्टेट्स हो सकती हैं और सब मेजर एलिमेंट्स जो हैं वो ऑर्गेनाइजेशंस हो सकते हैं, for example SAARC, for example European Union. के system approach in international level है क्या international relations के लेवल पे, तो it is a macroscopic as well as microscopic study, यानी कि एक ब्रॉड विजन के अंदर भी आप जो है वो System approach देखते हैं। अगर Pakistan एक मुल्क है तो उसका जो है वो शंघाई कोऑपरेशन में होना क्यों ज़रूरी है, या वो अगर होना चाहता है उसका मेंबर तो क्यों होना चाहता है और नहीं होना चाहता है तो क्यों नहीं होना चाहता है। आज पूरी की पूरी ग्लोबल इकोनॉमिक्स जो है वो बेसिकली एक दूसरे के इंटरडिपेंडेंट है और यही System approach है, यही System thinking है। इसी तरीके सुप्रा नेशनल एक्टर्स जो हैं वो यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन या दूसरी कोई regional organisation, for example European Union या जो है वो सार्क, आप देख सकते हैं कि ये सुप्रा नेशनल एक्टर्स हो गए। इसके System approach को जो है वो चार्ल्स मैकलेन ने जो है एक्सप्लेन कर दिया कि ये एक ऐसा बिहेवियर है, टू वे बिहेवियर है, जिसके अंदर के एक मुल्क रीजनल या इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से फ़ायदा उठाता है और एक ऑर्गेनाइजेशन बेसिकली मुल्क से बनती है, तो दोनों का आपस में टू वे जो है वो टेकिंग है। अब बात जो है वो सिर्फ और सिर्फ रीजनल या इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस तक नहीं रह गई है जिनको कि मुल्क मिल के बनाते थे और फिर वो ऑर्गेनाइजेशंस जो हैं वो उन मुल्कों को जो है वो अप्रोच करती थी। अब यहाँ पे एम एन सीज़ और टी एन सीज़ भी आ गई हैं और इसी तरीके से गवर्नमेंटल और नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, ये सब मिल के System approach को क्रिएट कर रहे हैं। Six hypothetical models of global political organisations जिसको कि डिज़ाइन किया था मॉर्टन एंड कैपलन ने, इसको देखना पड़ेगा कि मॉर्टन एंड कैपलन किस तरीके से hypothetical six model of global political organisations को एक्सप्लेन करते हैं, देखते हैं। पहला, बैलेंस ऑफ पावर सिस्टम। अब बैलेंस ऑफ पावर सिस्टम क्या है, देखिए इसको समझने के लिए हमें वर्ल्ड वॉर टू पे जाना पड़ेगा। Before World War two, big powerful states balance by other power states and limit the power of each other. World War two से पहले जो पूरी दुनिया का जो सिस्टम था ये बैलेंस था, चंद बड़ी ताकतें थीं उस वक़्त जो कि एक दूसरे के ऊपर हावी थीं, एक दूसरे के ऊपर जो है वो तारी थीं, जिसकी वजह से सिस्टम जो है वो बैलेंस होता था। मिसाल के तौर पे फ्रांस था उस वक़्त, मिसाल के तौर पे उस वक़्त ब्रिटेन था, उस वक़्त जो है ख़ुद अमेरिका था, उस वक़्त ख़ुद रशिया था, चाइना था, ये सारी की सारी बड़ी बड़ी पावर्स थी दुनिया के अंदर और ये एक दूसरे को के ऊपर अपनी ताकत को लेके एक दूसरे को बैलेंस कर देती थी। ये वर्ल्ड वॉर टू से पहले का बैलेंस ऑफ पावर सिस्टम था, ये पहला System approach था, ये पहली System Thinking मॉडल था। ठीक है जी। दूसरा लूज बाइपोलर सिस्टम, और वर्ल्ड वॉर टू के बाद दुनिया ने देखा कि एक लूज जो है वो बाइपोलर सिस्टम क्रिएट होता है जिसके अंदर यूएसए और यूएसएसआर जो है वो दो मुल्क खुल के सामने आते हैं। और ये लूज इस वजह से हो जाता है कि कुछ ममालिक जो हैं वो यूएसए के साथ अटैच हो जाते हैं और कुछ जो है वो यूएसएसआर के साथ मिल जाते हैं और बाकी ममालिक कहते हैं कि हम किसी के साथ नहीं हैं, हम नॉन अलाइंड मूवमेंट का हिस्सा हैं, हम जो है वो हम किसी के साथ साथ नहीं देंगे, ना हम यूएसएसआर का साथ देंगे ना यूएसए का साथ देंगे। और यूँ जो है एक लूज बाइपोलर सिस्टम क्रिएट होता है। तीसरी तरफ कहता है टाइट बाइपोलर सिस्टम, वो कहता है during cold war existence of NATO and Warsaw. अब जब वर्ल्ड वॉर टू के बाद यूएसए और यूएसएसआर खुल के सामने आते हैं, ये जिसको हम कोल्ड वॉर कहते हैं, ये बेसिकली उस वक़्त का सोवियत यूनियन और आज का रशिया और अमेरिका के दरमियान एक एक खिंचाव माहौल था जिसके अंदर जो है वो यूएसए के साथ जो है वो नाटो कंट्रीज़ खड़े हुए थे। जो है ये एक मिलिट्री अलायंस था जिसके अंदर के जो है वो कुछ मुल्क जो है वो अमेरिका का साथ दे रहे थे। दूसरी तरफ वार्सा पैक्ट था जिसके अंदर के बहुत सारे मुल्क जो है वो सोवियत यूनियन का साथ दे रहे थे। और ये एक बड़ा टाइट बाइपोलर सिस्टम एट्टीज़ के अंदर और टिल दी 1991 तक रहता है और बहुत दुनिया जो है वो टेंस और एक असलहे की दौड़ लग जाती है। हर किसी को ख़तरा है कि कहीं वर्ल्ड वॉर थ्री ना आ जाए और जो है वो कहीं ऐसा ना हो कि दोबारा से कोई जंग छिड़ जाए और एक असलहे की दौड़ लगी हुई है और लोग जो हैं वो ममालिक जो हैं वो एक दूसरे से सबकत ले जाना चाहते हैं, एक दूसरे पे बढ़ोतरी ले जाना चाहते हैं। Number four, universal actor system. अब यूनिवर्सल एक्टर सिस्टम को समझने के लिए आप समझेंगे कि formation of big organisations like United Nation Organisation to control all countries. और इसी तरीके से एक और जो चौथा मॉडल जो है वो Morton Kaplan ने दिया, वो ये दिया कि एक जो है वो यूनिवर्सल एक्टर की मौजूदगी जो है वो भी जो है वो बैलेंस ऑफ पावर को क्रिएट करती है। और वो किस तरीके से होता है कि जब अब यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन की बात होती है तो यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन जो है वो किस किस तरह से हावी हो जाती है सारा ममालिक के ऊपर कि अगर कोई मुल्क अपनी मनमानी करेगा तो यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन उसके ख़िलाफ़ एक्शन लेगी। और ये एक System approach नज़र आती है कि किस तरीके से दुनिया के अंदर international relations को जो है वो मैनेज किया जाएगा।
आगे चलते हैं, हायरार्किकल इंटरनेशनल सिस्टम। अब इसको आप वर्ल्ड ऑर्डर कह सकते हैं, यानी कि एक डिक्टेटोरियल जो है अप्रोच के साथ जो है वो कुछ मुल्क जो है वो दुनिया के ऊपर हावी होने की कोशिश की। जैसे नाजी जर्मनी इसका बहुत बड़ी मिसाल है कि किस तरीके से उसने पूरी दुनिया के सिस्टम को जो है बदलने की कोशिश करी और बदल भी डाला किसी हद तक। और इसी तरीके से दूसरा नॉन डायरेक्टिव है जो कि अंदर से आता है, डेमोक्रेसी के ज़रिए से प्रिवेल करता है और इसके अंदर बाकायदा जो है वो सबकी कंसेंट, सबकी रजामंदी होती है। कोई मुल्क किसी दूसरे मुल्क की जो है वो ताबेदारी या उसका उसका साथ दे रहा होता है तो वो एक डेमोक्रेटिक अंदाज में दे रहा होता है, किसी के ऑर्डर को फॉलो करके नहीं कर रहा होता, किसी की ज़बरदस्ती की वजह से नहीं कर रहा होता है। अब नंबर सिक्स के ऊपर जो है वो यूनिट वीटो सिस्टम है और यूनिट वीटो सिस्टम को समझने के लिए आपको थॉमस हॉब्स का स्टेट ऑफ नेचर को समझना पड़ेगा। थॉमस हॉब्स एक पॉलिटिकल साइंस के हवाले से बहुत बड़ा नाम है और उसने स्टेट ऑफ नेचर दिया। स्टेट ऑफ नेचर के अंदर उसने एक्सप्लेन किया कि किस तरीके से एक इनार्की की सिचुएशन है और हर ताकतवर दूसरे ताकतवर को जो है वो नीचा दिखाने की कोशिश कर रहा है। और इसके अंदर फिर आपके सामने आता है एक ऐसा सिस्टम जिसके अंदर अथॉरिटेटिव जो है वो सिस्टम होता है और वो बैलेंस ऑफ पावर क्रिएट करता है। स्टेट ऑफ नेचर के अंदर सब के सब जो है वो बेसिकली एक ताकतवर के सामने सरेंडर कर देते हैं और वो ताकतवर जो होता है वो लीड करता है और यूं जो है वो एक system approach क्रिएट होती है कि जो कमज़ोर है वो कहता है कि मेरी हिफाजत का ज़ुम्मा जो है वो ताकतवर के ज़ुम्मे है और वो ताकतवर फिर जो है वो लीड करता है। ये किसी कबीले के अंदर कबीले का सरदार भी हो सकता है, किसी जो है मुल्क के अंदर मुल्क का बादशाह भी हो सकता है और पूरे international relations के अंदर कोई एक मुल्क जो है वो किसी पूरे के पूरी दुनिया को जो है वो लीड कर सकता है। जैसा कि आपने एक ज़माने के अंदर दो हज़ार, दो हज़ार एक के अंदर देखा कि अमेरिका जो है वो वाहिद सुपर पावर था और वो पूरी दुनिया को जो है वो लीड कर रहा था। तो ये छः मॉडल्स जो हैं वो किसी भी वक्त इंटरनेशनल एरिना के अंदर जो है वो वैलिड हो सकते हैं और इस तरीके से आप जो है वो system approach को ज़्यादा बेहतर अंदाज में समझ सकते हैं। ये मेरी प्रेजेंटेशन थी, अगर आपको पसंद आई तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब और शेयर कर देगा। Thank you very much.